So very good evening to everyone. आइए बात करते हैं एक बहुत ही पॉपुलर स्टेटमेंट के ऊपर। आई <clears throat> जूलियस सीजर ने <clears throat> एक राजा थे रोमन किंग, आप जानते हैं जूलियस सीजर, इनकी बहुत सारी किताबें भी हैं। इन्होंने स्टेटमेंट बोली थी, I came I saw and I conquered. इनके हिसाब से इन्होंने कॉन्कर कर लिया था। वैसे मैं एक अलेक्जेंडर दी फूल पे एक वीडियो पहले बना चुका हूँ। तो इनको लगा इन्होंने कॉन्कर कर लिया। आई केम, इन्होंने आए, इन्होंने देखा, विनी विडी विंसी ऐसे कुछ कहा जाता है इसको लैटिन में, ठीक है। ये आए, इन्होंने देखा और इन्होंने कॉन्कर किया, ये जीत गए। <clears throat> अब मैं तुम्हें बताता हूँ तुम्हें क्या करना है। मेरा फ्रेज है I came I saw and I left, ठीक है। <clears throat> अब तुम सोचो कि इसका क्या मतलब है। <clears throat> इसका मतलब ये है, आई केम, मैं आया इस पृथ्वी पर, <clears throat> आई सॉ, मैंने इसको देखा वेखा, समझा समझा और इसको अच्छी तरह समझा, ठीक है। एंड आई लेफ्ट, मैं चला गया, <clears throat> काम ख़त्म हो गया। कॉन्कर का कोई सवाल ही नहीं है, कोई कॉन्कर कुछ कर नहीं सकता। <clears throat> तुम क्या जीत सकते हो, तुम जानते हो, इस बारे में मैं पहले बात कर चुका हूँ, इसलिए मैं दोबारा बात नहीं करूँगा। जीतने के लिए यहाँ कुछ नहीं है, <clears throat> ना कोई जीत सकता है ना कोई जीत पाया है, सिर्फ अपने को जीतना होता है बस, और कुछ नहीं करना होता इस लाइफ में। जो अपने को जीत गया वो सब जीत गया। अब I came then I saw, witness बना मैं पहले, ठीक है। मैंने देखा, इसको देखा, देखने की तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले मैंने अपने बॉडी को देखा, हम्म, दूसरा मैंने अपने थॉट्स को देखा, माइंड की रीडिंग की, माइंड का विटनेस बना मैं, पहले बॉडी का विटनेस, फिर माइंड का विटनेस, उसके बाद तीसरा मैंने अपने हार्ट की फीलिंग को देखा, विटनेस बना उसका, सब छोड़ दी मैंने ममता, ठीक है। तो पहले बॉडी छोड़ो, आई केम आई सॉ, तो सीइंग की प्रोसेस देखी, ठीक है। बॉडी को देखा, माइंड को देखा, इमोशन हार्ट को देखा, सब छोड़ दिया, विटनेस बन के सब छोटा। And I left, I left because I understood that this system can not be cured. This is a disease which is ever persisting disease. ये जो अर्थ है, ये संसार है, ये एक रोग है जो एवर परसिस्टिंग है। तुम चाहे कितना भी कर लो, मैं दावा करता हूँ कितना भी कर लो, ये कभी ठीक नहीं हो सकता। अभी देख लो, एक डिजीज़ ख़त्म होता है, दूसरा आ जाता है। कोरोना की बात ले लो तो, लेकिन कोरोना की बात नहीं है, ये ऐसा ही है। यहाँ बुद्ध, नानक, गौतम, राम, कृष्ण, जीसस, पैगंबर सब आके चले गए, कोई इसे ठीक नहीं कर पाया। क्या अगर भगवान आए थे क्या ठीक हो जानी चाहिए थी? ठीक हुई है? आज भी वैसी की वैसी है। उल्टा भगवान आए तो धोबी ने कहा कि सीता तो उसके घर में रह के आई है, तो भगवान ने त्याग दिया वाइफ को, जाओ बाहर रहो, समझे। तो this ever lasting disease It can not be cured. So remember my words dear, and they are very important. You must come here, you have come, you have come here, you are here, you should see it. इसको देखो, आए हो देखो और चले जाओ। सुधारने में दिमाग मत लगाना, ध्यान रखना, सुधार इसे कोई नहीं पाया है। बड़े बड़े सामाजिक सुधार करता आए और चले गए। सिर्फ देखो और समझो और चले जाओ। इसलिए कहता हूँ कि विटनेस होके जाओगे तो मुक्त हो जाओगे और वो हो जाओगे जो तुम हो, ना कि इसको सुधारने में अपना टाइम एनर्जी वेस्ट करते रहोगे। ये कभी नहीं सुधरने वाला है। बस ये एक ऐसा बीमारी है, this is a endless limitless disease, believe me. ठीक है, तो मेरे ख्याल से तुम थोड़े अक्लमंद अब हो गए होगे। Thank you.